नमस्कार, मैं गुंजन कुलश्रेष्ठ, राजकीय वरिष्ठ उपाध्याय संस्कृत विद्यालय बगरू में प्राध्यापक विज्ञान के पद पर कार्यरत हूँ। आज हम कक्षा बारह के सामान्य विज्ञान विषय के अध्याय बारह, रासायनिक आबंधन के भाग चार का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे उपसहसंयोजक आबंध के बारे में। यह एक विशेष प्रकार का सहसंयोजक आबंध होता है, जिसमें दो परमाणु साझे के इलेक्ट्रॉन युग्म द्वारा बंधे होते हैं। इन इलेक्ट्रॉन युग्मों पर दोनों परमाणु का समान साझा होता है, परंतु साझे का इलेक्ट्रॉन युग्म केवल एक ही परमाणु द्वारा प्रदान किया जाता है। इलेक्ट्रॉन युग्म देने वाला परमाणु दाता परमाणु कहलाता है, जबकि ग्रहण करने वाला परमाणु ग्राही परमाणु कहलाता है। इस आबंध को तीर के चिन्ह द्वारा प्रदर्शित करते हैं। तीर का चिन्ह ग्राही की ओर और पूंछ दाता की ओर होती है। इसके उदाहरण हैं B F four, S F four, H two O two आदि। इसके बाद है इसके अभिलाक्षणिक गुण, जिसमें पहला है आबंध की प्रकृति। उपसहसंयोजक यौगिक में आयनिक तथा सहसंयोजक आबंध दोनों के ही लक्षण होते हैं। सेकंड है विलेयता। उपसहसंयोजक यौगिक सामान्यतः आंशिक रूप से ध्रुवीय होने के कारण जल में अल्प विलेय लेकिन कार्बनिक विलायकों में विलेय होते हैं। थर्ड है गलनांक एवं क्वथनांक। उपसहसंयोजक यौगिकों के गलनांक एवं क्वथनांक सहसंयोजक यौगिकों से अधिक एवं आयनिक यौगिकों से निम्न होते हैं। चौथा है उपसहसंयोजक आबंध दिशात्मक प्रकृति के होते हैं, अतः समावयवियों के पाए जाने की संभावना प्रबल होती है। नेक्स्ट है परमाणु कक्षकों का अतिव्यापन। अतिव्यापन है कि जब दो परमाणु एक दूसरे के निकट आते हैं तो उनके इलेक्ट्रॉन अभ्र एक दूसरे के नाभिकों के प्रति आकर्षित होते हैं। दोनों परमाणुओं के परमाण्विक कक्षकों का आंशिक अंतर्भेदन हो जाता है, जिसके फलस्वरूप इलेक्ट्रॉन संयुग्मित होते हैं। इसे परमाणु कक्षक का अतिव्यापन कहते हैं। अतिव्यापन की सीमा सहसंयोजी आबंध की प्रबलता को प्रदर्शित करती है। दो परमाणुओं के मध्य अधिक अतिव्यापन प्रबल आबंध के बनने को प्रदर्शित करता है। अतिव्यापन से तंत्र की ऊर्जा में कमी आती है। परमाणु कक्षकों के अतिव्यापन के परिणाम स्वरूप प्रति मोल मुक्त हुई ऊर्जा की मात्रा को आबंध ऊर्जा कहते हैं।
कक्षकों का अतिव्यापन धनात्मक, ऋणात्मक तथा शून्य हो सकता है। आबंध निर्माण के लिए कक्षकों के चिन्ह और दिशा यदि एक समान होती है तो उसे धनात्मक अतिव्यापन कहते हैं। जब कक्षकों के चिन्ह विपरीत और दिशा समान होती है तो इसे ऋणात्मक अतिव्यापन कहते हैं। जब परमाण्विक कक्षकों की दिशा अलग होती है तो अतिव्यापन नहीं होता और इसे शून्य अतिव्यापन कहते हैं। कक्षकों के अतिव्यापन के आधार पर सहसंयोजी आबंध दो प्रकार के होते हैं। पहला है सिग्मा आबंध और दूसरा है पाई आबंध। सिग्मा आबंध वह आबंध है जो आबंधी कक्षकों के अंतर्नाभिकीय अक्ष पर सिरेवार या फिर समअक्षीय भी कह सकते हैं जिसे अतिव्यापन से बनते हों, उन्हें सिग्मा आबंध कहते हैं। सिग्मा आबंध के अंतर्गत पहला अतिव्यापन है एस एस अतिव्यापन। इस प्रकार के अतिव्यापन में परमाणुओं के एस कक्षक परस्पर अतिव्यापन करके आणविक कक्षक बनाते हैं, परंतु एस कक्षक का आकार गोलाकार होने के कारण ये अतिव्यापन दिशात्मक नहीं होता है। उदाहरण है हाइड्रोजन अणु में जिस प्रकार का अतिव्यापन होता है वह एस एस अतिव्यापन कहलाता है। सेकंड है एस पी अतिव्यापन। जब किसी परमाणु का अर्धपूरित एस कक्षक दूसरे परमाणु के अर्धपूरित पी कक्षक से अतिव्यापन करता है तब ये अतिव्यापन एस पी अतिव्यापन कहलाता है। इस अतिव्यापन से सिग्मा आबंध बनता है, ये दिशात्मक आबंध होता है। इसके कुछ उदाहरण हैं H C L, H two O आदि। नेक्स्ट है पी पी अतिव्यापन। ये दो प्रकार का हो सकता है तथा दोनों ही दिशात्मक आबंध हैं। पहला है समअक्षीय अतिव्यापन। जब दो अर्धपूरित कक्षक एक ही अक्ष पर अतिव्यापन करते हैं तो उसे समअक्षीय अतिव्यापन कहते हैं। दूसरा है दूसरा है समपार्श्विक अतिव्यापन, जिसमें आबंधी कक्षकों के अंतर्नाभिकीय अक्ष लंबवत होते हैं तो इस प्रकार के अतिव्यापन को समपार्श्विक अतिव्यापन कहते हैं। सिग्मा आबंध की तरह एक पाई आबंध और होता है जो आबंधी कक्षकों के समपार्श्विक अतिव्यापन से बनता है। इसके बाद संकरण का अध्ययन हम पार्ट फिफ्थ में करेंगे।